गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। तो मैं आपको बताऊंगा कि PISA का CCT 8 कैसे देना है। तो मैंने पहले ही आपको CCT 8 का क्वेश्चन पेपर भेज दिया है। आपको उसमें ए बी सी डी में सॉल्व करना है, तीस क्वेश्चन है और मोस्टली जो सबके आंसर्स है ए बी सी डी में ही है। और अब आपको क्या करना है कि ये जो लिंक है, मैंने आपको लिंक भेजा है H T T P S dot slash slash PISA dot Sheshgun dot gov dot in slash C C T, इस पर हम क्लिक करेंगे। ओपन विद क्रोम या आपके में जो भी ब्राउज़र है उससे आप ओपन करेंगे। इसमें ये पहली वाली जो विंडो है वो थोड़ी चेंज हो गई है, लेकिन बाकी वो वैसे ही है जैसा आपने CCT 6 से 7 दिया था। अब इसमें आप किसी बच्चे का, जैसे मैं यूज़र ने यूज़र आईडी डालता हूँ, तो मैं आपको बता दूँ यूज़र आईडी ही पासवर्ड है, तो यूज़र आईडी और पासवर्ड सेम है। तो ये इस तरह की स्क्रीन खुलकर आएगी, ठीक है। आ, लेकिन अगर आ, कुछ बच्चे स्क्रीन को पहली बार खोल रहे हैं जो कि दुर्भाग्यवश CCT 6 या 7 नहीं दे पाए, तो चलो कोई बात नहीं, अब आप CCT 8 दीजिए, तो उसमें आपको इस तरह की स्क्रीन आएगी। आ, ये स्क्रीन सिर्फ उनके बच्चों में आएगी जो इसको पहली बार खोल रहे हैं। तो उसमें आपके लिए स्क्रीन खुलते ही चेंज पासवर्ड का ऑप्शन आएगा। चेंज पासवर्ड के लिए आप पासवर्ड को अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, लेकिन बच्चे अक्सर भूल जाते हैं, तो बेहतर यही रहेगा आपका जो पासवर्ड था वही रखें। इसमें जो आपको स्टूडेंट आईडी दिया है वही यूज़र नेम है, वही पासवर्ड है। तो न्यू पासवर्ड में आप वही स्टूडेंट आईडी डालेंगे, कंफर्म पासवर्ड में भी स्टूडेंट आईडी डालेंगे, ईमेल में अपना कोई एक ईमेल आईडी डाल देंगे, मोबाइल नंबर आपका पहले से आएगा, फिर आप सबमिट कर देंगे इसको। सबमिशन पे क्लिक करेंगे, सबमिट होते ही ये स्क्रीन आएगी, पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली। और अगर आपने CCT 6 या 7 दिया है, पहले इस पोर्टल को खोला है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, डायरेक्ट आपकी ये स्क्रीन खुलकर आएगी। अब आपको बच्चों क्या करना है, इसमें से देखो CCT टेस्ट पर क्लिक करना है, अभी और सब नहीं, केवल डायरेक्ट CCT टेस्ट पर क्लिक कीजिए। अब जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ आपसे कंफर्मेशन मांगेगा, जैसे नेम, एक स्टूडेंट का नेम है, तो क्लास 7, जैसे इसमें कोई भी क्लास जो आपकी होगी वो आएगी। अब ये ईयर सेलेक्ट करना है, तो ईयर एक ही ऑप्शन है, two thousand and twenty twenty one, तो आप इसको सेलेक्ट कर देंगे। अब इसमें CCT मांगेगा, तो CCT जब आप सेलेक्ट करेंगे तो एक ही ऑप्शन होगा CCT 8, उसको आप क्लिक कर देंगे। अब ये टेस्ट खुलकर आएगा, मैं करूंगा नहीं, करना आपको है। अब आपने जो पहले से CCT 8 का जो पेपर सॉल्व किया पीडीएफ रफ कॉपी में या एक पेपर पर, उसको उसी से आपको ये उतारना है। अगर आपने नहीं किया तो अभी भी समय है, इसको कर लीजिए। और वैसे मैंने इंस्ट्रक्शन दिया था, इसको कर लो। अब इसमें आपको कैपिटल में ए, कैपिटल में बी या सी डी टाइप करना है, सारे कैपिटल में टाइप करने हैं, ठीक है। इसके बाद क्या करना है बच्चों, जब आप कर लेंगे सबको तो यहाँ लास्ट में नीचे की तरफ एक बटन आएगा सेव या सबमिट, तो सेव या सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। मैं करूंगा नहीं, लेकिन सेव और सबमिट पर क्लिक करेंगे। इससे क्या है कि वो सेव हो जाएगा, लेकिन अभी भी टेस्ट कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इसको आपको लॉक करना होगा। जिन्होंने सी सी टी सिक्स और सेवन दिया है, लॉक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बिना लॉक किए सबमिट नहीं होगा। अब बच्चों जब आप सबमिट कर लेंगे तो आपको ये लॉक टेस्ट पर क्लिक करना है। ये देखो लॉक टेस्ट ही बड़ा सा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको वो डिटेल, जैसे आपका नेम पहले से आएगा, सी सी टी 8 आपको फिर से सेलेक्ट देना होगा, ईयर आपको फिर से सेलेक्ट करना होगा। जब बच्चों आप लॉक टेस्ट पर क्लिक करेंगे तब ये फिर से इस तरह से डिटेल मांग सकता है, जैसे ये नेम, यहाँ पर क्लास और ये ईयर, इसमें आपको एक ही सेलेक्ट करना होगा 2020-21, और फिर सी सी टी, इसमें एक ही ऑप्शन सेलेक्ट करने को होगा सी सी टी 8, आप इसको सेलेक्ट करेंगे। टेस्ट लॉक करने के स्क्रीन के सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ एल ओ सी के लॉक लिखा होगा, तो इस लॉक को प्रेस करेंगे। जब बच्चों आपका टेस्ट लॉक हो जाएगा तब सबसे आखिरी में आपको ये स्क्रीन आएगी जिस पर ये कुछ लिखा होगा कि इसमें ये लिखा होगा कि आपने नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट किए इतना है, जैसे ट्वेंटी फाइव है, जो भी नंबर ऑफ क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, जब ये आ जाए, जैसे मैंने इसको लाल घेरे से मार्क कर रखा है और यहाँ पर सी सी टी 8 लिखा आएगा, तो ये जो लास्ट स्क्रीन आएगी इसका आपको स्क्रीनशॉट जो आपके टीचर आपको बताए गए हैं, जैसे एट्थ बी का अलकेश सर को देना है, ठीक है, टेंथ ए का आई जे सर को, टेंथ बी का बायो सर को, इलेवेंथ क्लास का पूरन सर को और सेवेंथ क्लास का और एट्थ ए का मुझे भेजना है। ये आप भेज देंगे, ये स्क्रीनशॉट भेज देंगे, तब आपका टेस्ट जो है कंप्लीट माना जाएगा। तो ऑल द बेस्ट, अभी से इसको करने में जुट जाइए। आपके पास आज का पूरा दिन है, कल का भी दिन है, लेकिन आप आज मान के चलिए आपको आज ही फिनिश करना है, क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम अगर आ जाए कल तो आप आज ही मान के चलिए और इस टेस्ट को जल्द से जल्द कंप्लीट कीजिए। All the best.